हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आप जानेंगे रोज़ बोले जाने वाले कुछ शब्दों की इंग्लिश, जैसे आंसू, पसीना, हिचकी, डकार, खर्राटे आदि। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि आपको हमारे आने वाली न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट, आंसू। आंसू को इंग्लिश में टीयर्स कहते हैं। नेक्स्ट, पसीना। पसीना को इंग्लिश में स्वेट कहते हैं। नेक्स्ट, लार। लार को इंग्लिश में सलाइवा कहते हैं। नेक्स्ट, हिचकी। हिचकी को इंग्लिश में हिकअप कहते हैं। नेक्स्ट, डकार। डकार को इंग्लिश में बर्प कहते हैं। नेक्स्ट, हाफना। हाफना को इंग्लिश में गैस्प या पैंट कहते हैं। नेक्स्ट, उबासी। उबासी को इंग्लिश में यॉन कहते हैं। नेक्स्ट, खर्राटे। खर्राटे को इंग्लिश में स्नोर कहते हैं। नेक्स्ट, सूंघना। सूंघना को इंग्लिश में स्निफ कहते हैं। नेक्स्ट, छींक। छींक को इंग्लिश में स्नीज कहते हैं। नेक्स्ट, घाव या जख्म। घाव या जख्म को इंग्लिश में वाउंड कहते हैं। नेक्स्ट, सूजन। सूजन को इंग्लिश में स्वेलिंग कहते हैं। नेक्स्ट, खांसी। खांसी को इंग्लिश में कफ कहते हैं। नेक्स्ट, उल्टी। उल्टी को इंग्लिश में वॉमिट कहते हैं। नेक्स्ट, चोट। चोट को इंग्लिश में इंजरी कहते हैं। नेक्स्ट, दर्द। दर्द को इंग्लिश में पेन कहते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें। वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching.